कर दो मुजब्गन अगर से संबीना स्वागट है आपका जी पात करा Links जी बात कीजिये जी सबीना असलम अलेकूम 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 जी पेड़ा ओर आप हमारी जो अमी है ना उनके मतलब दिल की धरकन प्याज़ जाती है और होल होती है बहुत जाती है और उनके ना मतलब अधासी रेख होती है यह नहीं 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 आती है क्या उमर है ममी की उमर तीस साल है अमी की उमर तीस साल तीस साल नहीं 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 गलत करी हैं आप कितने साल की है अच्छा अमी की उमर चालिस साल नहीं और ज्यादा नहीं ज्यादा नहीं ज्यादा नहीं नहीं ममाने नहीं आपकी उमर कितनी है अच्छा मेरी उमर बीस साल ह तो देखो ममी की उम्हत जादा होगी चलो कोई बात नहीं ठीक है एक सवाल होगे अब अपना सवाल करिए जी मेरना मतलब सिर्में जंजनास ती रहे है नशोगने और दर्थ बहुत जादा रहता है कुलन बहुत जादा रहती है और दिल की धड़कन तेज रहे है और मेरा रोना बहुत जादा रहे जब रोती रहे रोती रहे सब दिल करे रात में नीन भी नहीं आती बिल्कुल दी मुझे डिप्रेशन बदाया डोक्टरों ने लेकिन कोई अराम नहीं है दवाई बहुत जादा साली में ने ठीक है कलम और पैन है आपके पाख कौपी और पैन है ना पैन कौपी लेकर बैठे हैं सबीना आप जी बैठे हैं कौपी पैन उठा लिया है और आपने मुझे पहले एक दवाई बत लाई थी तो हमने करीब से आराम नहीं आया बिल्कुल भी कौन सी जी दो सुग्राम तो पाउला लिखा था उसमें 200 ग्राम चोटी हैर और 300 ग्राम धनिया अच्छा और 30 ग्राम अगाई थी आपने उसमें बताई थी एक महीना हो गया लग बहुत जादा ही आराम कुछ नहीं आरा बिल्कुल भी और गौन मौरिंगा सफेद जी वो तो नहीं बताया था आपने नह नहीं बता यह लिखना बहुत जलूरी है एक तो यह अधूरा है यह जब तक आप गौन मौरिंगा सफेद नहीं डालेंगे इसमें और यह एक महीना नहीं पांच-छे महीने खाना है यह डिप्रेशन का मर्द में टाइम लगता है पांच-छे महीने यह उससे भी ज्यादा मतलब कितने ताइम में आराम होना शुरू होगा आराम तो शुरू हो गया होगा आपको पता नहीं चलेगा लेकर च्छे-सात महीने यह लगा तार लेना है इसमें गौन मौरिंगा सफेद याद रखना है सफेद वाला ही लेना आप लिख लिजए मैं बार बार जो कहता हू ना कि कोई गलती कर दे तो उसका जम्मेदार मैंनी वो लिखने वाला एक तो ये आपका नुसका आपको 6-7 महीने खाना है इससे आपको फायदा मुम्किन है ये बहुत मुझरब है यानि बहुत तजर्बों से गुजरा हुआ है आप इसे जरूर ले जल्द वाजी ना करें य कि डिप्रेशन के मरीज़ को 7-8 महीने भी लग सकते ठीक है अब मम्मी की बात मम्मी को आप दीजे जैतून का सिर्का जैतून का सिर्का तीन चम्मश सुबह तीन चम्मश शाम या एकी टाइम रात के सोते वक्त दे दिया करिए ये चोट चाय के चम्मश एक किलास पानी में मिला दें रात को जब सोने का टाइम हो जाए लाइटे वाइटे जब बंद कर देते हैं फिर एक गिलास पाने मिला के पला दिया करें उसी दिन से उनको अच्छी नीन आने लगेगी उसी दिन से यह मेरा तज़र्बा है मैं भी जब बहुत ज़्यादा होता हूं तो यह ले ल ब्लॉकिज हो जाती है उनके लिए हाजमे के लिए बुरे ख्यालाद के लिए दिल की धरकन के लिए बहुत फाइदे में लीवर के लिए मैदे के लिए किड्नीस के लिए यह बहुत तेज होता तीन चमच ले और रोज दें और फिर हमें जैसे आप बुराई कर रहे हैं ऐस ही आप हमें इसकी दुबारा से फोन करके बताएंगे कि आपको फाइदा मुम्कीन है बहुत जल्दी नहीं दस पंदा दिन में कुछ नहीं होता अब महीना बार दो वहीना तो लेगा मैं इसका फाइदा नजर आने लगा फिर होसला हो जाएगा कि आप लगातार इलाज कर सके जी तो दर्श को देखिए जब तक कॉपे पैन लेके नहीं बैठेंगे तो कोई भी बात नहीं लिख पाएंगे अच्छे से फिर आप लोग चूक कर देते हैं नुस्के आप कुछ और बना लेते हैं आपको लाब नहीं मिलता है अगर आप लोग यह चाहते हैं कि आपको को इस कारक्रम के माध्यम से बताया जाता है कि सब्र जो लोग रख सकते हैं वो अनुसके अपना सकते हैं बाकी दर्श को लाइक कारम है रोक संबंद ही कोई भी आप प्रश्म करना चाहते हैं हकीम साब लाइब बात करना चाहते है तो फोन उठाईए नुबर्स पर पे कॉ अगे मेल जे सब्सक्राइपना तरहीन तरहने थी उदोषी मेल यंज पलाजिए कितने साल से घां अब जय ऑफ घॉटनों में जय कितने साल आपके शमयन नोगए मैठम मेरा ब्लेध मेठमिय कायी एक शब्रस पिको में ज्यका किन है और गुफमार उम्र किया है आपकी? उमर कि ऐसी है, 25rator क…… ठीक है कॉई दवा खा रहे है? हमारी दवा खा रहे है आप हमारी दवा तो नही खा रहे है है तो नहीं ख़ा रहे हैं, नहीं काigा कर्या है तो और बात नहीं वोग जानते हैं कि ऐसे मरीजों के लिए एक मैं गौन्द बताता हूं और वो असली लेना आपकी जिम्मेदारी है असली लेना और सही प्रोटेंसी में लेना ना कम ना ज्यादा एक गौन्द आता है गौन्द सियाह नाम से काला गौन्द भी कहते है इसे ये बहुत कड़वा होता ह और नकली भी बहुत मिल जाता है तो असली लेना आपकी जिम्मेदारी है या आप जैसे मरीजों के लिए एक सोना है एक तफ़ा है हम जैसे मरीजों के लिए आप जैसे उमरवालों के लिए बस एतियात ये करनी है कि ये असली लेना है और खली सो ग्रामी ले ले लीजे और बहुत सस्ता है, दस बारा रुपे रोज का पड़ता है, आपने लाखों रुपे की दवाएं खाली होंगी, लेकिन ये दस बारा रुपे रोज की दवा अगर असली मिल गई, असली ही लेना है, नहीं तो मत लेना, आदा गिराम सुबा, आदा गिराम शाम, नाश्ते और खान use करना है आपको अपनी जरूरत के लिए नहीं है को लगवा लें और जरूरी है वो ON 호र्ण देर में फाइदा होता है और अगर ये लगावा होगा तो बहुत जल्द फाइदा मुम्किन है आप लगाता लें आपको फाइदा मुम्किन है काफी तकलीफ में आप और काफी दवा खाली आपने यह 100 ग्राम दवा आप खालीजे यह एक raw material है कच्छी दवा है यह कुरी दुनिया में इसकी demand है इसलिए लोग नकली भी दे देते हैं असली लेना आपकी जिम्म महराश्य उसे अगले caller है जिनका नाम है नाना स्वागत है आपका नौसे नमस्कार बताईए नह रागटर बीपी है डागंपी को बढ़ता है लग ठोड़ा दिल में ज्यादा ही होता है बीपी बढ़ता है बीपी नहीं है अच्छा बीवी बढ़ता है बीबी को क्या होता है? डीबी को दिल में तोड़े यह होता है. गवराथ? धर धर जादा होता है. हा, तुक्त की तिनी आयो है उनकी? बछपंद पच्पन पच्पन जा देखी यह उम्र में हम पता हो या नहो हम दिल के रोगी हो जाते हैं हमारा बी-पी बढ़ने लगता है हमारा कलिस्टाल बढ़ जाता है खून का चर्बी बढ़ जाता है और दिल के असपास चर्बी होने लगती है, यहां तक कि दिल की रगों में भी चर्बी जमने लगती है, जो लोग इस बात से वाकिफ हैं, उनको खूब लहसन का इस्तमाल करना चाहिए, लहसन काएं, पांच से दस पीस रोजाना, आपकी पत्नी, और एक सिर्का आता है, पानी मिला कर पिया करें, तो उनका रोग मुक्त होना मुम्किन है, अगले कॉला लखनाओ से है, आरके गुपता जी, स्वागत है आपका, जी, जी, बताईए, सवाल क्या है, नमस्कार हकीम सागी, मैं कार्टी गुपता बात करूं लखनाओ से, मेरे पेट में बहुत दिक् कभी राइट साग, कभी हलका थोड़ा, कभी एकदम चुबन मस्ति है, लेवट इजोड़ा दील केसाएड, कभी राइट साइज चुबन मस्ति, मैं हजा है पूरे पेट में अलग अलग जगण चुब मस्ति रेती है, जाज जह बहुत बंके है, एज मेरी नाइंटीन रेट उन्निस सार। हमूं। चादी कि एक तो पांच बार गरम पानी जरूर पिया करें। और मेथी, और सौफ, धनिया, अजवाएं। ये सब को बराबर बराबर वजन में लेकर पाउडर बना लें। और सुबा आधा चम्मश साम गरम पानी से ले तो आपको फाइदा होना मुम्किन है। कानपूर से अगली कॉलर है आशा जी स्वागत है आपका। नमस्कार। मुझे अपनी बेटी के बादे में पूछना है और साड़े दस साल की उसकी हाइट नहीं बढ़ रही है। और इदर उसका फैर भी बढ़ रहा है। पाटी टू केजी ही हो गए यह हो ठीक है। जी। देकि इस बच्ची को दवा कुछना दें। और यह इसको जितना भी हो सके। पैदल चलाएं और अगर यह दोड सकती है या। वो बच्ची हैं गेम कहलती है रसी कूदने वाला। कुछ भी नहीं तो रसी कूदाएं खूब। एक घंटा यह उससे जादा रसी कूदे रोजाना। यह भागदोड का गेम एक घंटा यह उससे जादा खेले। तो इससे इसके दोनों फायदे होंगे। फैट कम होगा और लंबा ही बढ़ने लगेगी। और किसी पाइप ऐसे पकड़के ऐसे लटकते हैं ना आपने देखा होगा लोग उस पर लटके और रोजाना आप एक चीज ले लें गौन मौरिंगा सफेद। इसका रो मैटेरी लेना सफेद वाला लेना और इसको पॉडर बना लें और आदा गिराम रोजाना पानी में मिलाकर इसको एक बार पिला दिया करें। बच्ची को फाइदा होना मुम्कीन है। औरंगाबाद से छाया स्वागत है आपका। अरिमी जी नमश्कार, आपकी अवाज हम तकहरे कुझ आतूरी है। तेज अवाज में बात कीजिए। अवज की लह बात नहीं आरी है। अब आरी है। अब आरी है, सबत है। के अश्म separating और कांट कौन करी कलिका पूंचे बिटां पाया हाँ एक टीकर डिफॉल्ट बोल के नाम है टीकर, एक जैटून सिरका है, एक गोंड सिया है, काला गोंड. चीक है. जो देखिए जैटून का सिरकाँ उनको लेना है जिनके डायमटीज है, ब्लैड प्रेशर है, यह पेट की प्रॉबлем है, यह लीवर की प्रॉबлем है, या खून में चर्वी जादा है उनको लेना दिन में एक बार या दो बार तीन तीन चमच पानी में मिलाकर ठीक है और टी के अर टी फूर टाइगर कपसूल एक सुबा एक शाम नाचते और रात के खाने के बाद पानी या बगए चर्वी का दूज या जूस से लेना है अगर डाइप्टीज नहीं है तो और गौंस या को पाउडर बना लीज़े ये राव मैटेरियल है और जिनके दर्द है वो शक्स आदा गिराम सुबह आदा गिराम शाम खाएं और टी केर भी दर्द के ही दवा है या तो टी केर ले दर्द वाले या गौंस से आ ले एक ही चीज़ ले आप समझ गए होंगे वरना इस पर नंबर भी लिखा होगा जो पैकेट आपके पास आया इस पर नंबर लिखा है आप उनसे हैल्प लाइंड से भी मदद ले सकते है झाल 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 झाल